तो रहता है उसके न सांज की प्रॉब्लम होरी थी टो उसको फेटलाइज्छ करवाया उसके न जब उसको फेटलाइज करवाया था तो उसका ऑक्जी मीटर से चेकर किया था कि user's on we should इतना है तो 95 उसका oxygen level था अच्छा मतला वह सोचा की चलो ठीक है 95 oxygen level है एक दिन के वोस्पिटल रखते हैं थोड़ा स्वस्थ हो जाएगा और फिर अगले दिन घर ले जाएंगे तो उनके घरवाले ऐसे करके रात को छोड़के चले गए ठीक है और आप बिलीब करो कि अगले कैसे possible है यार रो रो के घरवालों का बुरा आल था किस पे विश्वास करें किस पे ना विश्वास करें ऐसे मोत होती है क्या और कितरी धांदली चल रही है और सुनने में ये भी आ रहा है कि smuggling हो रही है organs की smuggling हो रही है human organs की इसलिए मैं आप लोगों से कहूंगा कि पहले तो एक genuine hospital में जाओ जहां पर आपको यकीन हो कि वो hospital हो hospital के लोग अच्छे हैं आपको विश्वास है या आपकी जानकारी है दूसरा चाहे जानकारी हो भी चाहे वो genuine हो भी मेरी आप से request है कि अपने घरवालों को ऐसे छोड़के मत आना उनके साथ रहना नहीं तो कुछ पत कर रहे हैं और सोच रहे हैं पैसा कमा लेंगे जो लोग सस्ती चीजों को महंगे में बेच रहे हैं जो लोग oxygen के cylinder को महंगे में बेच रहे हैं जो लोग दवाईयों को महंगे में बेच रहे हैं जो लोग इस condition का फाइदा उठा रहे हैं याद रटना दिन तुमारे भी बु पुरी मौत मरोगे, सच कहा रहा हूं, मतलब इससे ज़्यादा बड़ी बद्वा नहीं निकल सकती किसी के मुह से, इसलिए मत करो, सुधर जाओ, दो पैसो के चक्कर में इमान मत बेचो, मत बेचो.